मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे इस चैनल में, और आज हम आ गए हैं लग्न सीरीज के बिल्कुल लास्ट टॉपिक पर। तो जल्दी से देखते हैं क्या है आज का टॉपिक। Meen Lagn के लिए योग कारक व मारक ग्रहों की लिस्ट आज हम देखेंगे, जो कि बारहवें नंबर की राशि है। आज उसकी पूरी जानकारी मिल जाएगी और इसी के साथ में लग्न टॉपिक क्लियर हो जाएगा कि हमें कौन से लग्न में कौन से योग कारक व मारक ग्रह देखने होते हैं, जिससे कि किसी भी इंसान को रत्न, बीज मंत्र, पूजा या किस प्रकार का उसके साथ में मतलब आगे रहेगा और दान कौन से उसको करने होते हैं, ये सब जानकारी मिल ही जाएगी। जैसा कि आप लोग कुंडली विवेचन करवा ही रहे होंगे, उससे आपको पता चल रहा होगा कि आपके लिए कौन से सुटेबल रत्न है या कौन सी सुटेबल स्थितियां हैं जो कि आपके लिए फायदेमंद है या किसका आपको दान करना है। ये कुंडली विवेचन के फॉर्मेट में मैं आपको सब बता ही रहा हूं, लेकिन यहाँ क्लियर आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में किस प्रकार से इनका निर्धारण होता है। तो ये जानने के लिए हम बना लेते हैं सबसे पहले राशि चार्ट, मित्र शत्रु चार्ट और कुंडली। तो ये आपके सामने राशि चार्ट, मित्र शत्रु चार्ट और कुंडली देख सकते हैं हम इसके अंदर। और हमें अभी लिखना है यहाँ पे नंबर बारह। बारह अगर यहां लिखा होगा तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह, इस प्रकार से क्रमांक आपकी कुंडली में जमे हुए होंगे। अब हम जानते हैं कि यदि ये यहां लिखे हैं तो योग कारक और मारक लिस्ट किस प्रकार से बनेगी, कौन उसके अंदर सहायक होंगे इस पूरी कुंडली के अंदर योग कारक और मारक में आने के लिए। तो देखते हैं रिजल्ट। देख सकते हैं आप सबसे पहले यदि लग्न में जो भी बैठे हों, यानी इस पहले नंबर के घर को लग्न कहते हैं, तो लग्न अधिपति जो होते हैं वो सदैव योग कारक ग्रह होते हैं। यदि वो छह, आठ, बारह में नहीं बैठे हो तो, तो पहले नंबर पे नाम आएगा श्री गुरु का, यानी बृहस्पति देव, जिसको गुरुओं का मतलब सभी देवताओं का गुरु माना गया है, ये यहाँ बैठे हैं और साथ में ये यहाँ पर भी बैठे हैं। तो दोस्तों यहाँ एक विशेष आपको ध्यान रखना होगा, वो मैं निशान लगा देता हूं। यदि केंद्र अधिपति दोष से इनको बचना है, क्योंकि ये दोनों राशियां इन्हीं की है, तो उसके लिए कभी भी छह, आठ, बारह में ये ना हो। यदि ये यहाँ हो तो गुरु उठ करके यहाँ आ जाएंगे और उस परिस्थिति में ये कुंडली बिल्कुल बदल जाती है। जो जो योग कारक थे वो मारक हो जाते हैं, जो मारक होते हैं वो योग कारक, और संभावना ये बनती है कि फिर मारक की लिस्ट ज्यादा आती है। खैर वो एक अलग बात है, जब किसी की कुंडली देखते हैं और किसी में यह दोष पाया जाता है तो उसके बारे में बात की जाती है। तब तक हमें फिलहाल यही मानना चाहिए कि जब तक कि ये योग कारक ही हैं और गुरु कहीं दूसरी जगह पर है इन तीन घरों को छोड़ करके। तो केंद्रापति दोष का अवलोकन जरूर कर लेवें, ये इसके लिए मैंने आपके लिए लिख दिया है और उस पर स्टार मार्क भी कर दिया है। दूसरे नंबर की बात करते हैं, यानी कि दूसरा घर जिसमें राशि बैठी है पहली, वो है मेष, मंगल उनके अधिपति। तो अष्टम द्वादश के अनुसार यदि इस घर में मित्र हो तो वो मित्र में आते हैं, शत्रु हो तो योग कारक में जाते हैं। तो दूसरे नंबर पे मंगल यहाँ पर आ जाएंगे जो कि योग कारक है, क्योंकि दोनों आपस में मित्र हैं। जल्दी से बात करते हैं, तीसरे घर में बैठी है दूसरी राशि और दूसरा घर उनको मिला हुआ है सातवीं राशि का, जो कि है आठवां घर, यानी एक मिल गया बहुत खराब घर और एक एवरेज। तो इस परिस्थिति में ये बगैर किसी सोच विचार के इनको हम ला देंगे मारक लिस्ट में और शुक्र आ जाएंगे यहां मारक। यहां बात करते हैं तीसरा नंबर राशि बैठी है चौथे घर में यानी केंद्र में, और इसकी एक और राशि है वो छठा नंबर है और वो भी बैठी है केंद्र में। इन पे भी केंद्र अधिपति दोष का अवलोकन करने के बाद ही मारक और योग कारक में लिखा जाएगा। यदि केंद्र अधिपति दोष नहीं लगता है तो हम बुध को यहां पर लिखेंगे योग कारक में, लेकिन लिस्ट में आपको स्टार जरूर लगाना, स्टार जरूर थोड़ा समझ जाए। यदि स्टार का मतलब है यदि ये छह आठ बारह में ना बैठे हो, अगर बैठ गए तो केंद्र अधिपति दोष लग जाएगा। अब देखते हैं आगे चौथा नंबर। चौथा नंबर राशि है कर्क यानी चंद्र की, और चंद्र और गुरु आपस में मित्र हैं, तो चौथे नंबर पे आएंगे आपके चंद्रदेव। तो दोस्तों ये हो गई योग कारक की लिस्ट। आगे भी देखते हैं। पांचवें नंबर की राशि बैठी है छठे घर में यानी खराब घर में, और ये है राशि सूर्य की यानी सिंह की राशि सूर्य। तो सूर्य यहाँ पर मारक हो जाएंगे क्योंकि गलत घर में बैठे हैं। छह का हिसाब हमने तीन के साथ देख ही लिया, सात का भी हो गया, आठ का भी हो गया, नौ का भी हो गया। अब बचे हैं दस और ग्यारह। तो दस और ग्यारह की परिस्थिति इस प्रकार से है, दोनों साथ साथ ही हैं। ग्यारहवें नंबर को मिला है खराब घर और दस को मिला है एवरेज। तो इस कंडीशन में खराब घर मिलने की वजह से शनि हो गए यहाँ पर मारक। जब तक कि शनि स्वयं छह आठ बारह में न बैठ जाए ये योग कारक नहीं हो सकते। वो खैर अलग बात है, कुंडली देखने से ही पता चलेगा। फर्स्ट नजर, पहली नजर के अंदर प्रथम दृष्टया आपके सामने ये रिजल्ट है। अब हम देख लेते हैं इसके इष्ट देव। तो इष्ट देव की श्रेणी के अंदर सबसे पहले आएंगे गुरु, यानी बारह नंबर राशि के मीन के जो अधिपति हैं गुरु, और गुरु का मतलब हो गया श्री विष्णु जी। ये श्री विष्णु जी जो है ये या इनके अवतार आपके लिए बहुत हर काम में फायदेमंद रहेंगे। हर पूजा अर्चना में आप इनको याद करें, सर्वप्रथम इनका ध्यान लगाएं तो बहुत आपके लिए ये आगे आगे काम बनाएंगे, फायदा पहुंचाएंगे हर काम में। दूसरे नंबर पे चौथे नंबर की राशि बैठी है पंचमेश में, और पंचमेश हो गए अब आपके चंद्रदेव। चंद्रदेव का मतलब सीधा सीधा श्री शिव जी।
तो ये आपके दो इष्ट देव हो जाते हैं, श्री विष्णु जी और श्री शिव जी। इनकी पूजा अर्चना करने मात्र से आपके सारे काम बनने लगेंगे और जो आपका लग्न है उसमें किस प्रकार ग्रह विराजमान है उस हिसाब से उनके रत्न निर्धारण किए जाएंगे, क्या दान आपको करना है, कौन सी पूजा करनी है, वो सब कुंडली विवेचन टॉपिक जो कि मैंने 18 नंबर में बना रखा है, आप उसको देख सकते हैं। उसको वहां अगर आप अपनी डिटेल भेजते हैं तो आपको आपका एक फॉर्मेट मिल सकता है जिससे आपको आपके भविष्य वर्तमान के बारे में जो जानकारी है वो मिल सकती है, किस प्रकार से आपके लिए ग्रह फायदेमंद होंगे और कौन से घाटे में आपको ले जा सकते हैं। उन सब का समय रहते आकलन कर, कर लिया जाए और उनका निवारण हो जाए तो हमें बेहद फायदा पहुंच सकता है इस प्रकार से सारी स्थितियों को अपने पक्ष में लाने के लिए। तो दोस्तों ये था आज का हमारा टॉपिक। इसी के साथ में लग्न टॉपिक कंप्लीट हो गए हैं, क्योंकि 12 ही लग्न होते हैं और 12 टॉपिक हम 12 वीडियोस के साथ में कवर कर चुके हैं। नए मेहमान जो अभी तक मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं उनका तहे दिल से धन्यवाद। और इसी प्रकार के वीडियो अगर आगे देखना चाहते हैं तो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन क्लिक करना न भूलें। और चाहते हैं कि वो वीडियो सबसे पहले आपके मोबाइल में बाय मैसेज नोटिफिकेशन के थ्रू मिले तो बेल आइकन का ऑप्शन भी क्लिक कर दें, इससे इधर वीडियो पब्लिश होंगे और वो आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों जो पुराने मेहमान हैं उनका भी हार्दिक अभिनंदन और उनसे हमेशा एक ही निवेदन चाहूंगा कि जैसा भी मेरा वीडियो आपको फील होता है, महसूस होता है, अच्छा लगता है, बुरा लगता है, वो कमेंट के जरिए जरूर बताएं, ताकि आगे कुछ नया बनाने में या गलतियां सुधारने में मेरी मदद हो सके आप लोगों के कमेंट के माध्यम से। यदि पसंद आता है तो लाइक कर सकते हैं, यदि पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। इसके अलावा शेयर करना आपके हाथों में है। आप चाहते हैं भारत देश की ये महान शास्त्र, महान ज्योतिष पद्धति लोगों तक पहुंचे और भ्रम से दूर रहकर अपने वास्तविक स्थिति का आकलन उन्हें हो सके तो जरूर उन्हें शेयर कीजिए। इसी के साथ में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से टॉपिक के साथ। Thank you very much.